Dear friends, I am Aditya and you are watching German Class. आज की वीडियो का हम बात करेंगे German B1 Certificate exam की preparation के लिए especially expression के लिए काफी लोग हैं जिनको problem होती है speaking skills में कौन से topic prepare करें किस तर से त्यारी करें तो आज मैं आपके सामने कुछ topic पेश करूँगा कुछ topics आपको बताऊँ जिए expression के presentation के लिए especially कि कैसे presentation देनी है और presentation में कौन-कौन से topic आप तयार कर सकते हो जिससे कि आप इन topics को पढ़गे definitely अच्छे मां से score कर सकते हो यह बहुत vast topic होता है कौन सा topic आजाए, कौन सा नहीं आए आपको नहीं पता रहता, कोई idea नहीं होता तो इसी के लिए मैं आपके सामने कुछ topic बता हूँ आज इन topics को आप ध्यान से देखना इनको note करना, मैं थोड़ा सा समझाऊँगा अभी इन topics के बारे में कि एक्छली इनमें लिखना क्या है आपको, यह कैसे इसके बारे में बोलना है topics की मैंने list स्यार करिए एक अब मैं एक ही करके इन topics को आपको explain करूँगा और आप देखना कि इन topics की help से आपको खाफी अच्छे score हो सकता है presentation में B1 Certificate Goethe Exam का चलिए शुरू करते है topics की बाद तो सबसे फ़रे topic जो है fitness studio fitness studio means gym तो presentation में आपको यह question आएगा कि या fitness studio ज़रूरी है कि नहीं कि जिम में जाना जरूरी है हमें जिम में जाने से हल्थ बन सकती है हम healthy जिम में जाने से ही रह सकते हैं या नहीं तो fitness studio या order 9 तो इसके favor भी बोलना है या इसके against में बोलना है या आपको decide करना है और इसके for tile और आपको noctile बताने है और situation आपकी hometown में कैसी है और आपका personal experience कैसा है यह 4 points है जो आपको हले topic पे बोलने होती है तो यह आपको पता ही होगा किस तरह से आपको बोलना है सबसे पहले आप अपनी personal experience बताओगे उसके बाद आप बताओगे situation आपकी hometown में आपकी high mark land में कैसी है फिर आप उस topic के for tile और noctile बताओगे कि उसके क्या advantage है क्या disadvantage है और last में आप thanks बोलोगे और अपना एक solution बताओगे एक message दोगे तो इस तरह से आपको presentation का अपना order प्यार करना है जो भी सारे topic में same रहेगा तो मैं कुछ topic discuss करूँगा अभी मैंने आपको बताओगे fitness studio या order 9 उसमें भी आप इसी तरह से सारे serial order में आप बात करोगे और सारी चीज़ों को बताओगे explain करोगे उसके पाइब जो next topic है वो है Umwelt Environment Environment के बारे में आप क्या बोल सकते हो Environment को हम कैसे protect कर सकते है ठीक है किस तरह से उसका हम ध्यान दख सकते है हमें क्या करना चाहिए आपका personal experience क्या है आप खुद environment के protection के लिए क्या करते हो आपका contribution क्या है तो यह भी आप प्यार कर सकते हो presentation के लिए उसके पाइब हम बात करते है the life in the land और in the city यहापे land से मतलब है countryside में countryside में मतलब कि village में या countryside में किस तरह से lifestyle है लोग कैसे रहते है और cities में लोगों का lifestyle क्या है वो कैसे रहते है तो दोरों में आपको comparison करना है आपको एक stand लेना है क्या आप city life के favor में हो या फिर डॉर्फ countryside के life के favor में हो और क्यों हो विदि आप बोलते हो की life in the village is better than the life in the city then why what are the reasons आपको अपने stand के लिए कुछ points बताने है अपने favor में कुछ points आपको देने है उसके बाद जो next topic आता है वो है cooking class cook interest in the school schools में जो school children होते हैं काफी छोटे होते हैं तो उनके लिए cooking classes useful है कि नहीं आपको क्या opinion है आपको परस्टनल experience बारे में और आपकी hometown में आपकी homeland में क्या culture है कि schools में cooking classes की जाती है या नहीं तो यह next topic है अगला topic जो आता है वो है हमारा partner और align लेर्मन आप पढ़ते हो learn करते हो revise करते हो exam के लिए पढ़ते हो किसी भी तरह के आप studies कर रहे हो किसी partner के साथ पढ़ना और align अखेले पढ़ना कौन से ज़्यादा fruitful है कौन सा useful है अकेले पढ़के ज़्यादा अच्छे से तैयरी होती है या किसी partner के साथ पढ़ोगी तो ज़्यादा अच्छे से तैयरी होगी क्या reason है अपने favor में आपको बताने कौन सा आप stand लेते हो किसके आप favor में हो और क्यों प्रेजेंटेशन त्यार कर सकते हो तो नेक्स पॉइंट आता है उसके बाद वो है I'll talk mid-order on a fanzian आपका daily routine आपका everyday life में TV का importance क्या है television आप कितना देखते हो television के बिना दिन कैसा रहता है आप इसके favor में हो या अगेस्ट में हो can you manage your day without watching TV कि क्या ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता होना चाहिए या नहीं होना चाहिए आपका क्या point of view है आपका opinion क्या है ठीक है तो आप इसको भी तैयर करोगे फिर आता है rising with elton order meet fronten किसी trip पे जाना, journey पे जाना friends के साथ और elton, parents के साथ कौन सा सही है और आप किसके favor में हो क्या करना चाहिए और क्यों करना चाहिए इसके लिए आप points बताऊगे suppose आप बोलते हो कि journey with friends is more interesting than journey with parents और इसके favor में आप points होगे क्यों ऐसा आप बोल रहे हो friends के साथ journey क्यों ज्यादा comfortable होती है क्यों ज्यादा enjoyable होती है इसके लिए आप points बताऊगे और आपकी home line, आपकी hometown, आपकी home country में situation कैसी है लोग कैसे prefer करते है journey, trip पे जाना, friends के साथ ज्यादा लोग जाते है या अपने parents के साथ ज्यादा या family के साथ ज्यादा trip पे जाते है क्या situation है, आप ता personal experience क्या रहा है यह सब आप बताऊगे इस topic के लिए तो इसके बाद जो next topic आता है वो है house tier house tier मतलब pet, animal या order 9, क्या इसकी आप favor में हो या इसकी against हो house tier होना चाहिए घर पे या नहीं होना चाहिए यदि होना चाहिए तो कौन सा होना चाहिए आपको क्या उनसा house tier पसंद है उसके क्या benefit होते है तो यह सब आप इस presentation में लिखोगी और आपके country में, आपके land में, आपके city में क्या situation है, लोग house tier रखना पसंद करते हैं तो कौन सा रखते हैं, या नहीं तो क्यों नहीं, क्या reason है इसके लिए इसके बाद हम नया topic हम लेकर आए हुए टाशन गेल, pocket money के बारे में decision किसका होना चाहिए चिल्रन का होना चाहिए, या parents का होना चाहिए कि टाशन गेल, pocket money कैसे spend की जाए, कैसे खर्च की जाए इसके बारे में कौन decide करेगा बच्चे spend decide करें खुद, या फिर उनके parents उनको guide करें कि pocket money आपको इस चीज में खर्च करनी है और इस पर नहीं करनी इस पर किसका decision होना चाहिए, इसके बारे में आपको opinion क्या है या आप लिखोगे next point है, shopping in the mall इसको आप क्या समझते हो, आइंट of centrum mall, आइंट of centrum तो shopping mall में करने से क्या benefit होता है या क्या loss होता है, आपको opinion क्या है आपकी city में क्या situation है लोग जादा साथ shopping करने कहां जाते है mall में जाते है, या super market में जाते है या कोई और market में जाते है आपको इसके बारे में लिखना है क्या situation आपका personal experience क्या है आप खुद कहां पर जाते है शौपिंग करने के लिए ठीक है, तो यह आप point लिख होगे next afternoon डिश्पाखन foreign languages, आप सभी को पता है foreign languages हम लोग पढ़ रहे हैं, काफी benefits होते है लेकिन इसके कुछ नाक्टाइल भी है कुछ इसके disadvantages भी है तो आपका क्या opinion है, foreign language के बारे में आप बताओगे कौन-कौन से language सीखनी चाहिए, इसके क्या benefit है क्या इसके आगे चलके future prospects हो सकते हैं और इसके क्या नाक्टाइल भी होते है foreign language सीखने के कुछ नाक्टाइल होते है या नहीं होते है आपको बताने है, या foreign language सीखने का जो process है बहुत expensive होता है, कभी-कभी time consuming होता है sufficient time नहीं होता है, फिल भी आप सीखना start कर देते हो बटागे जाके problem आती है तो foreign language या अगर आप सीखते हो तो आपके बाद एनफ और sufficient time होना चीए उसके बाद या आप language सीखने start करो इसके लिए पूरा process होता है, पूरे अच्छे से महनत करनी चाहिए और तब या आप language को अच्छे सीख सकते हो और थोड़ सा आपको time और money दोनों spend करना पड़ता है language सीखने के लिए तो इस तरह साथ बता सकते हो, अपने favor में point दे सकते हो और situation बताइए कि आपके hometown में, क्या trend है क्या लोगों youngsters में ज्यादा popular है foreign language आजकल या नहीं foreign language अगर popular है तो किस तरह की language popular है और youngsters जादा क्यों सीखना prefer कर रहे है इसके ये reason क्या क्या है, क्या कारण है कि लोग आपके town में, आपके city में foreign language को लोग ज्यादा सीख रहे है आजकल next point जो हम आता है, इसके बाद वो है mode, fashion and youngsters mode and yoga and leash इनके बीच में क्या relation है क्या fashion youngsters ही करते हैं या old people भी करते है fashion के साथ आगे बढ़ना अच्छी बात है या नहीं you should go with the fashion और you should follow your own lifestyle, तो इसके बारे में आपका क्या opinion है, कुछ लोग होते हैं को fashion के साथ चलना अच्छा लगता है जो भी latest होता है, जो भी latest trendy clothes होते है garments होते हैं उनको यह हो, वो खरीदते हैं और उनको use करते हैं तो आपका opinion क्या है क्या आप भी बहुत So तो इस तरह से आप भी लिख सकते हो नेक्स्ट जो हम बात करते हैं, point वो है house-or-bite Thailand, जो घर का काम होता है, क्या वो share करना चाहिए, woman और husband को आपस में, यसे woman ही घर का काम करनी चाहिए, इसके लिए आप क्या सोचते हो, क्या घर का काम सिर्फ woman ही करनी चाहिए, या man को भी उसमें share करना चाहिए, तो आपको opinion क्या है, आपके city में, आपकी country में क्या situation है, क्या household work, दोनो husband वाइट दोनों मिलकर करते हैं, या सिर्फ wife की responsibility है, house-or-bite करना, तो इसके लापको क्या opinion है, आप क्या सोचते हो, और अगर ऐसा करना चाहिए, तो क्या इसके benefits होते है करने के, ठीक है, तो यह भी आप लिखोगे, तो इस तरह से काफी और भी topics है, जो मैं आपके साथ discuss करना चाहता हूँ, एक बड़ी list मैंने बनाई है, around 25 topics है इसमें, तो आगे जो topics आते हो है, social network, बहुत important topic है, social networking sites, क्या आप use करते हो, इनको use करने को क्या benefit है, और क्या नुकसान होता है, social networking site को, और आपका personal opinion क्या है, और reason, social sites के बहुत ज़्यादा personal details, show करना या disclose करना भी रहा है, इस तरह साथ इसके बारे में, social network के बारे में, क्या आपका क्या opinion है, इसके क्या benefits और क्या loss है, इस तरह से, एक और अच्छा topic है, वो है, out of right आगे, car free days, in a year, क्या आपको लगता है कि साल में कुछ दिन, without car हमें चल है, और हम walk करें, या cycle से आगे बड़े, तो आपका opinion क्या है, क्या without car days होना चाहिए, या ठीक है या नहीं, आपका अपनो opinion क्या है, क्या इसके benefit होंगे, यदि हम एक दिन के लिए car ना चला है, या week में दो दिन car हम ना चला है, हम walking करें, या हम cycle से ही, अपनी journey पूरी करें, इसके बारे में आपका opinion क्या है, क्या यह सही है, environment के इसके effect पड़ेगा, environment कितना अच्छा होगा, या इसके कुछ loss भी है, या इसके कुछ नुकसान भी है, कुछ लोग है, जो की walk नहीं कर सकते हैं, या cycle नहीं चला सकते हैं, या को emergency service है, तो उसमें आप कैसे walk करके जाओग studies करना better है, या फिर किसी profession को सीखना ज्यादा अच्छ जिरूरी है, क्या आपका opinion है, क्या higher education करते रहना चाहिए, या आपको लगता है, क्या आप में technically mind है, या आप technically sound हो, या आप किसी technical चीज़ को सीखना चाहते है, तो आपको कोई house building करनी चाहिए, या nursing का course हो गया, या क्यों भी profession आप करते हो, तो आपको उसकी house building आना जरूरी है, आपको उसकी training होना जरूरी है, क्या आपने training करी है, इस course की, तब ही आपको उस profession में entry मिलती है, तो आपको opinion क्या है, और situation आपके country में कैसी है, क्या हमापे studies को ज़्यादा focus गया जाता है, या कोई particular course की training को ज़् फोकस के जाता है, यंक्टर्स का किस तरफ ज़्यादा रुजान है, किस तरफ उनकी intention है, क्या वो studies को फोकस करना चाते है, या आप कोई professional learn करके job करना चाते है, तो इसको आप तया कर सकते हो, next point आता है, वो है, fry entry, जो museum होते हैं, उनमें entry ticket होनी चाहिए, या वो बिल्कुल free होना चाहिए, आप क्या सोचते हो, कि museum में अगर हम entry को free रख देंगे, तो उसका कुई benefit है, या अगर हम ticket charge करेंगे, कुछ पैसे लेंगे, तो उसका benefit है, आपका क्या opinion है, क्या ऐसा होना चाह सबी के लिए, children के लिए, students के लिए, youngsters के लिए, old people के लिए, तो क्या इसका को benefit मिलेगा, museum को, या country as a whole, या इसका कोई loss है, तो आपको यह बताना है, अपने points में, इसके बाद जो point निकल के आता है, वो है sports, आल्स बिरूफ, बहुत से लोग sports खिलते हैं, क्या उन्हें sports को ऐ बनाना चाहिए, क्या अच्छी बात है, अपने sports को as a profession बना लो, या अपनी hobby को as a profession बना लो, काफी सुराओं आपने की लोग बोलते हैं, कि मेरी hobby है, और इसको मैंने अपना profession बना लिया, तो इसको क्या फैयता होता है, क्या इसका benefit है, क्या ऐसा करना चाहिए, आपका opinion क्या है, क्या ऐसा ठीक है, तो इसके बारे मैं आपको तहर करना है, और जो next point है वो है plastic gashir, plastic gashir का मतलब है plastic paper, आपने लिखाओं को plastic की कुछ cups आती है, plates आती है, glasses जिनको हम use करते है, use and throw होता है, use करने के बाद उनको fat सकते है, क्या ये use करना अच्छी बात है, क्या इसको को benefit है environment पे इसको क्या effect पड़ेगा, क्या आप इसको अपने daily use में करते हो, अगर करते हो, तो कितना करते हो, क्या आपको को benefit होता है इसका, और क्या फायदे है इसको करने की और क्या इसके नुकसान है, और आपकी hometown में situation कैसी है, ये सब बाते आपको हरी point में discuss करनी है, जैसे कि मैं त्यार कर सकते है, और last point जो मैं बताना चाहता हूँ है, out of your shine, क्या car driving करने के लिए आपको license बनाना जरूरी है, और है तो क्यों जरूरी है, आपकी situation कैसी है country में, क्या आपको बिना license के गाड़ी चला सकते हो, आप car या नहीं चला सकते है, और license का importance है, क्या use है, आपको क्या लगता है कि driving के license होना जरूरी है कि नहीं, तो इसके बारे में आप तयार कीजिए अपना point, इसके benefits बताईए, या अगर आपको लगता कोई loss है, तो बताईए, क्या इसका disadvantage है, और इस तरह साथ presentation तयार कर सकते हो, तो मैंने आपको काफी points बता दी है, अगर आप इन points को तया कर लेते हो, तो I hope कि आप definitely इस पार्ट में speaking के B1 exam के काफी अच्छा score कर सकते हो, तो इस तरह कि मैं all videos बनाता नहूंगा B1 German level exams के लिए, बाकी videos अगर आपको देखने है तो playlist में आप चाहिए, आपको मिल जाएगी, काफी सारे videos मैंने बनाया है, B1 level exam आप कैसे पास कर सकते ह किस तरह की problem साथ की students को, तो आप इस वीडियो को देखिए, आपको काफी learning मिलेगी और काफी knowledge मिलेगी, तो वीडियो पसंद आया तो please like करना और share करना, मिलते हैं next time एक नए वीडियो में, bye bye, take care.